देखिए, अभी चार राज्यों के चुनाव होने थे। ये चार राज्यों के चुनाव एक साथ कराने में असमर्थ थे। इन्होंने सिर्फ हरियाणा का और जम्मू कश्मीर के चुनाव कराए और दो राज्य झारखंड के और महाराष्ट्र के इन्होंने चुनाव ही नहीं कराए। तो मेरा ये सबमिशन है कि जब ये चार राज्यों के चुनाव एक साथ नहीं करा पा रहे, वन नेशन वन इलेक्शन कैसे कराएंगे? इसको भी छोड़िए, हम ये कह रहे हैं कि दिल्ली का चुनाव आप महाराष्ट्र और झारखंड के साथ करा दीजिए, उसमें भी ये कराने तैयार है, तैयार नहीं है। कह रहे हैं कि हम तीन इलेक्शन एक साथ नहीं करा। आप तीन इलेक्शन चार इलेक्शन तो एक साथ करा नहीं पा रहे हो, पूरे देश में कैसे कराओगे? एक दूसरा आर्ग्यूमेंट भी है, सपोज कि कोई सरकार बीच में गिर जाती है, पांच साल के कार्यकाल में, ढाई साल में अगर कोई सरकार गिर जाती है, तो क्या भारतीय जनता पार्टी फिर यहां राष्ट्रपति शासन लगाएगी और एलजी के माध्यम से, गवर्नर के माध्यम से क्या वहां पर वो अपना खुद राज करना चाहती है, इसलिए ऐसे आइडिया लेकर आ रही है? मेरा सबमिशन ये है कि ये भारतीय जनता पार्टी का एक जुमला है, वैसे ही जुमला है जैसे किसानों से बिना पूछे ये किसानों के लिए कानून लेकर आए थे, एक्सपर्ट से बिना पूछे ये डिमोनेटाइजेशन लेकर आए थे, कोरोना में बिना ऑथेंटिकेटेड डॉक्टर से डिस्कस किए ये थाली बजवा रहे थे। ये भी एक जुमला है जिसका को वही हश्र होगा जो बाकी इनके आइडियाज के हुए।
पार्लियामेंट में अगर इसे पेश किया जाता है तो पार्टी का स्टैंड क्या है?
पार्टी इसका विरोध कर रही है, अदरवाइज सरकार को इन सारे क्वेश्चंस जो हम यहाँ रख रहे हैं उसको क्लैरिफाई करनी चाहिए। देश में तीन हजार से ज्यादा छोटे-छोटे पॉलिटिकल पार्टीज हैं, इन तीन हजार छोटे-छोटे पॉलिटिकल पार्टियों को भी लेवल प्लेइंग फील्ड कराने की जरूरत होती है। आप सारे इलेक्शंस एक साथ अगर कराओगे तो बड़े पार्टीज तो हो सकता है चुनाव कर ले, छोटे-छोटे पार्टियों का भी क्या होगा? इसके अलावा भी इसमें बहुत कॉम्प्लेक्सिटीज है। ऐसे आप आउटराइटली रैंडम आइडियाज लेकर जो असली मुद्दे हैं, ना आपको देश में हेल्थ सिस्टम को इंप्रूव करना है, ना एजुकेशन सिस्टम को इंप्रूव करना है, ना ही गुड गवर्नेंस पे फोकस करना है, आप ऐसे आइडियाज लेकर आ रहे हो जो प्रैक्टिकल नहीं है अभी।